ਆਯੁਰਵੇਦ ਵਿੱਚ ਪੀਲੀਏ ਦਾ ਇਲਾਜ ਸੰਭਵ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਆਯੁਰਵੇਦ ਵਿੱਚ ਰਾਹੀਂ ਪੀਲੀਏ ਨੂੰ ਹੰਡਰਡ ਪਰਸੈਂਟ ਠੀਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ?
बिल्कुल, आयुर्वेदा में पीलिया का इलाज बहुत अच्छी तरह किया जाता है। इवन पीलिया को क्योर करने के लिए हमें आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ही लेनी चाहिए। इसमें हम पुनर्नवा मंडूर और साथ में सपोर्टिव मेडिसिन दे सकते हैं। मूली मूली का सेवन बहुत ज़्यादा करना चाहिए और इसके पत्ते पत्ते जो होते हैं उससे हमारी बॉडी की डिटॉक्सिफिकेशन होती है। लीवर इन सब चीज़ों लीवर रिपेयर कर लेता है अपने आप को, लेकिन उसको थोड़ा वक्त लगता है। जैसे उसके खाने के लिए लाइट खाना खाओ जिससे ईज़िली डाइजेस्ट हो, स्पाइसी मत खाओ, ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड, ऑयली फैट्स, ये सब चीज़ें नहीं खानी है। तो लीवर और साथ में सपोर्टिव ट्रीटमेंट लेनी है।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ Maha Punjab U S A ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਸੰਦੀਪ ਸੈਣੀ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਸ਼੍ਰੀ ਧਨਵੰਤਰੀ ਹੋਸਪਿਟਲ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਫੈਟੀ ਲੀਵਰ ਦੇ ਅਕਸਰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਦੁਬਾਰਾ ਉਸ ਉਸੀ ਉਸੀ ਡਿਸੀਜ਼ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਅਨੁਰਾਧਾ ਜੀ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣੂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਫੈਟੀ ਲੀਵਰ ਦੇ ਕਾਰਨ ਔਰ ਲੱਛਣਾਂ ਬਾਰੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ।
Maha Punjab U S A के दर्शकों को मेरी तरफ से नमस्कार। आज हम बात करेंगे फैटी लीवर के नेक्स्ट सिम्टम पे, जो है जॉन्डिस। जॉन्डिस एक बीमारी नहीं है, ये एक सिम्टम है, लक्षण है, ये पेशेंट में दिखता है। ये हमें स्किन से, आईज से और नेल्स से हम इसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि पेशेंट को पीलिया है। और इसमें भूख बहुत कम लगती है पेशेंट को, चिड़चिड़ापन, स्किन पे ईचिंग होना, ये थोड़े symptoms पेशेंट में आने शुरू हो जाते हैं और एच बी फॉल कर जाता है।
ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਪੀਲੀਆ ਹੋਣ ਦਾ? ਪੀਲੀਆ ਅਕਸਰ ਗਰਮੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਪੀਲੀਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਸਰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ?
पीलिए का कारण बहुत से कारण हैं। Over use of alcohol, contaminated food, जिसमें बहुत मतलब स्ट्रीट फूड खाना, बहुत ज़्यादा खाना, प्रोसेस्ड फूड। आजकल हर बच्चा, हर हर इंसान, ज़रूरी नहीं बच्चे ही, हर एज ग्रुप से सभी लोग प्रोसेस्ड फूड ज़्यादा पसंद करते हैं और वो इजीली अवेलेबल भी होता है, तो वो सब बहुत ज़्यादा खाते हैं। उससे लीवर पे बहुत लोड पड़ जाता है। लीवर हमारी बॉडी की फैक्ट्री है, वही हमारी पूरी बॉडी को जो है वो उसके उसके फंक्शन ज़्यादा हैं, तो इस सब चीज़ को डिटॉक्सिफिकेशन करना, लीवर को डाइजेस्ट करना, तो ये सब चीज़ें इसमें इंक्लूड होती है, तो लीवर ये सब दिक्कत आती है। बट एक फैटी लीवर ही इसका कारण नहीं है, वायरल इन्फेक्शन और बाइल्स बाइल डक्ट ब्लॉक मतलब डक्ट्स ब्लॉक हो जाना, उसकी वजह से भी हमें जॉन्डिस होता है।
अगर हमें पीलिया हो जाए, किसी किसी को पीलिया हो जाए तो उसमें हमें खाना क्या चाहिए अगर पीलिए को हमें जल्दी ठीक करना हो?
हाँ, पीलिए में पीलिया हो जाए तो खाने में एक तो सब सबसे बड़ा मिथ हमारी लोकेलिटी में ये है कि हमें टर्मरिक नहीं लेनी चाहिए। ये बहुत बड़ा मिथ है। ऐसा कुछ नहीं होता है कि टर्मरिक खाने से हमारा पीलिया बढ़ेगा। टर्मरिक एज ए एंटीबायोटिक होती है हमें, और इसमें खाना चाहिए जैसे कि सबसे हल्का खाना, नॉन स्पाइसी, और जो नॉन वेज खाते हैं उनको तो बिल्कुल बंद करना पड़ेगा। इवन एग भी हम यूज़ नहीं कर सकते इसमें, क्योंकि लीवर पे और लोड पड़ेगा इन सब चीज़ों को डाइजेस्ट करने के लिए। हमें खाना चाहिए जैसे मूली हो गई, आजकल मूली का सीज़न है, मूली बहुत अच्छी होती है लीवर के लिए। शुगर केन जूस, गन्ने का रस, हाँ, ग्रीन वेजिटेबल्स, आप बीट रूट का जूस यूज़ कर सकते हो, अनार खा सकते हो, है ना। ये सब चीज़ें बहुत हेल्पफुल है लीवर को रिपेयर करने के लिए। और एक्चुअली प्रॉब्लम तब आती है जब पेशेंट को लीवर Jaundice हो जाता है, उसके स्टूल का कलर वाइट हो जाता है, तब पेशेंट को ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो इट मीन्स हमारी बॉडी में डक्ट्स ब्लॉक है, तो उस टाइम पे हमें अपने खाने को चेंज करना ही पड़ता है।
जैसे कि इसमें ट्रीटमेंट आयुर्वेद में इसका हंड्रेड परसेंट ट्रीटमेंट है है ਆਯੁਰਵੇਦ ਰਾਹੀਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਸਪੀਟਲ ਵਿੱਚ?
बिल्कुल, हमारे हॉस्पिटल में आयुर्वेदिक पद्धति से ही ट्रीटमेंट दिया जाता है और लीवर का सबसे अच्छा ट्रीटमेंट आयुर्वेदा से ही होता है। हंड्रेड परसेंट पेशेंट ठीक हो जाता है आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से। उसमें हम पुनर्नवा मंडूर, हाँ, थोड़ा बहुत हमें उसमें आईवी फ्लूइड्स देने पड़ते हैं, लेकिन आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से ही सब पेशेंट
ਸੰਭਵ ਹੈ ਸੰਭਵ ਹੈ। ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਅਗਰ ਪੀਲੀਆ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ, ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਆਯੁਰਵੇਦ ਰਾਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਡੀਸਨ ਰਾਹੀਂ?
पेशेंट पे डिपेंड करता है, पेशेंट को पीलिया किस लेवल पे है और पेशेंट का जो है लाइफस्टाइल क्या है, उसकी फ़िज़िकल एक्टिविटी क्या है, वो पेशेंट टू पेशेंट डिपेंड करता है। लेकिन बहुत से पेशेंट टू से टू टू थ्री डेज़ में रिकवर होना शुरू हो जाते हैं।
ਆਪ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਪੀਲੀਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੋਇਆ?
मैं सब व्यूअर्स को यही बोलना चाहूँगी कि आजकल हम सब बहुत हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं, लेकिन आपने देखा होगा जो हेल्थ कॉन्शियस है वो भी इससे सफ़र कर रहे हैं। वो क्यों? क्योंकि मिलावट, हर चीज़ में मिलावट है, आ, हर चीज़ पॉलिश्ड आ रही है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि अपने हंड्रेड किलोमीटर में जो हमारे लोकेलिटी में चीज़ें होती हैं उसका यूज़ कीजिए। ये नहीं जो फैंसी चीज़ें हैं, ऑलिव ऑयल का यूज़ कीजिए, आपको क्या पता कि उसमें क्या मिलावट है। आप अपना सरसों का तेल खाइए, लिमिट में खाइए। हर चीज़ जब आप लिमिट में खाओगे तो वो हमारे लिए दवाई का काम करेगी, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी।
ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ।
धन्यवाद।